हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Paradise Educator चैनल में। आज हम class 10th Maths के पहले चैप्टर Real Numbers का क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व कर रहे हैं। ये क्वेश्चन नंबर 2 आपको RS Aggarwal की पहली एक्सरसाइज 1A में मिल जाएगा। ठीक है, क्या है question? By what number should 1365 be divided to get 31 as quotient and 32 as remainder. ठीक है, क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कि हम 1365 को ऐसे किस नंबर से डिवाइड करें जिसे डिवाइड करने के बाद हमें 31 quotient मिले और 32 remainder मिल जाए। ठीक है, हमें पता है कि Euclid division lemma के अकॉर्डिंग एक इक्वेशन थी जो कि थी a is equal to b q plus r। ठीक है ना, वहां पे a क्या होता था? A होता था डिविडेंड, b क्या होता था डिवाइजर, q क्या होता था quotient और r क्या होता था remainder होता था। ठीक है, अब इसी इक्वेशन में जिसे हम 1 कह दे रहे हैं, इन वैल्यूज को पुट करते हैं और अपनी नई इक्वेशन निकालते हैं। तो वैल्यू पुट करने के बाद हमें कुछ इस तरीके से इक्वेशन मिल जाएगी। ये इक्वेशन, यहाँ पे 1365 डिविडेंड है, 31 हमारा quotient है, 32 remainder है और b वो वैल्यू है जो हमें फाइंड करनी है। मतलब क्या है b? Divisor है। ठीक है ना, क्योंकि b ही से ही तो हम 1365 को डिवाइड कर रहे हैं तो हमें 31 quotient मिल रहा है और 32 remainder मिल रहा है, इसलिए। ठीक है ना, अब इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने के लिए सबसे पहला स्टेप, ये जो 32 है ये लेफ्ट हैंड साइड पे ट्रांसपोज होगा, तो हमें कुछ इस तरीके से इक्वेशन मिलेगी। ठीक है, सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमें कुछ इस तरीके से वैल्यू मिल जाएगी 1333 इक्वल्स 31 b। अब यहाँ से हम b की वैल्यू निकाल सकते हैं, b is equal to 1333 upon 31। ठीक है, सॉल्व करते हैं इसको डिवाइड करके, 1333 डिवाइडेड बाय 31, 31 फोर ज़ा 124। ठीक है, माइनस करेंगे आएगा 9, ये आ जाएगा नीचे, और जब हम इसे 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे 31 थ्री ज़ा हो जाएगा 93, तो remainder आ गया 0। ठीक है, अब हमारा जब remainder 0 आ गया है, मतलब क्या है b की वैल्यू, b की वैल्यू है 43। ठीक है, तो 43 ही इस क्वेश्चन के लिए आंसर है। मतलब क्या, जब आप 1365 को 43 से डिवाइड करोगे तो आपको 31 quotient मिलेगा और 32 remainder मिलेगा। इसको सही से लिख देते हैं Euclid division lemma के फॉर्म में, तो 1365 इक्वल्स टू 31 into forty three plus 32। यहाँ पे ये हमारा a है, ये हमारा बी है, ये हमारा क्यू है और ये हमारा आर। ठीक है, यही है इस क्वेश्चन के लिए आंसर। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि इस क्वेश्चन को हमने कैसे सॉल्व किया है। अगर कोई कंफ्यूजन हो आपके मन में तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगली वीडियो जल्द आएगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।